Sudhir sir official YouTube channel पे आप लोगों का स्वागत है। इस सीरीज में हम लोग Pinnacle की पॉपुलर बुक की 5th edition बुक की हम क्या कर रहे हैं, वीडियो सॉल्यूशन। ये जो सॉल्यूशन मैं आपको करा रहा हूँ इस बुक से टोटली डिफरेंट है। मैं आपको सॉल्यूशन जो कराता हूँ वो एग्जाम ओरिएंटेड अप्रोच है, यानी exam approach, short approach, smart approach के साथ हम सारे क्वेश्चंस को कर रहे हैं। इस बुक का मैं पूरा का पूरा वीडियो सॉल्यूशन करा रहा हूँ, जिसमें से ऑलरेडी हमने दो टॉपिक फिनिश कर चुके हैं। नंबर सिस्टम, इस बुक में टोटल 277 क्वेश्चन है, सारे क्वेश्चंस की मैंने वीडियो सॉल्यूशन ऑलरेडी कंप्लीट करा चुका हूं। सेकंड जो टॉपिक था LCM और HCF, जिसमें टोटल 125 क्वेश्चंस थे, ये सारे 125 क्वेश्चंस की वीडियो सॉल्यूशन मैं एक एक क्वेश्चन की करा चुका हूं। थर्ड टॉपिक जो ऑनगोइंग चल रहा है हमारा वो है ratio and proportion टॉपिक, जिसमें टोटल 271 क्वेश्चन है, राइट। और इस 271 क्वेश्चन में से अभी तक हमने क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर के 40 तक कंप्लीट कर चुके हैं। इस वीडियो में हम स्टार्ट करेंगे क्वेश्चन नंबर 41 से। तो अगर आप इन दोनों टॉपिक्स और इसको आप सीक्वेंस वाइज देखना चाहते हो तो आप क्या करो, यूट्यूब ऐप ओपन करो और टाइप कर लो Sudhir Sir Official, मेरे चैनल पे पहुंच जाओगे। इसकी बुक की प्लेलिस्ट बनी हुई है, प्लेलिस्ट में आप जाकर के स्टार्टिंग से सीक्वेंस वाइज आप वीडियो देख सकते हो। चलिए, मैं चाहता हूं इस बुक को जितना जल्दी से जल्दी हो सके कंप्लीट करा दूं, तो ये तभी पॉसिबल है जब आप ऑनेस्टी से, ईमानदारी से तीन काम करते हो। वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को शेयर कर दो। शेयर करने से क्या होगा कि मैं नंबर ऑफ वीडियो बढ़ा दूंगा और ऑडियंस देखने वाली जितने ज्यादा रहेंगे उतने ही ज्यादा मैं नंबर ऑफ वीडियो बढ़ा करके इस बुक को मैं कंप्लीट करा दूंगा। तो ऑनेस्टी से अगर आपको इस सीरीज से हेल्प मिला है तो वीडियो को शेयर कर दिया करो। वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कर दिया करो। लाइक करने से ये पता चलता है कितने लोगों को ये सीरीज पसंद आती है। और कमेंट्स बॉक्स में आप कमेंट करके हमेशा बताया करो कि इस वीडियो में क्या सीखने को मिला। आप कहीं से भी पढ़े हो, एक्स वाई जेड टीचर कहीं से भी पढ़े हो, आपको हर एक वीडियो में कुछ ना कुछ नया सीखने को मिलेगा। और आपको यहाँ पे एग्जाम ओरिएंटेड अप्रोच सीख रहे हो कि एग्जाम में कैसे उस क्वेश्चन को करेंगे। चलिए टाइम पास नहीं करते हम स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 41 की तरफ मूव करेंगे। In a factory 48% of the number of male worker is equal to the 2/3 of the number of female worker. यहां कहा गया है, देखो 48% यानी 48/100 ऑफ मेल वर्कर यानी M, मेल वर्कर को हमने M सपोज कर दिया, इज इक्वल टू क्या कहा, 2/3 यानी 2/3 ऑफ किसके, फीमेल वर्कर के। ये क्वेश्चन का स्टेटमेंट है, हमने लिख दिया। What is the ratio of male to the female in the factory, male और फीमेल का रेशियो चाहिए तो देखो ध्यान से, कैंसिल करोगे, कैंसिल करोगे कैसे, 2 से इसको करोगे कैंसिल यानी 24, 4 से 6, 4 से 25। अब देखो ध्यान से, जो कैंसिल नहीं हो पाएगा इसको इधर लेकर के जाओगे मल्टीप्लाई, तो 18m is equal to कितना हो गया 25f।
यानी मेल इज टू फीमेल कितना हो गया, मेल इज टू फीमेल का रेशियो इंटरचेंज हो जाएगा, यानी twenty five is to eighteen, जो भी आपका आंसर हो twenty five is to eighteen. Question में हमेशा पढ़ा करो क्या पूछा गया, मेल इज टू फीमेल कहा गया है। जैसे देखो मैं आपको बता रहा हूं, two A is equal to three B हो ना, two A is equal to three B हो तो ए बाई बी क्या हो जाता है, A is to B ratio क्या हो जाता है, इंटरचेंज हो जाता है, ए ये वाला हो जाता है और बी जो है ये वाला हो जाता है। यानी इसी तरह से हमने लिखा, देखो ध्यान से, eighteen M is equal to twenty five F, यानी M is to F, interchange M के लिए ये हो जाएगा और एफ के लिए ये हो जाएगा, इसीलिए हमने डायरेक्टली यहां पे लिख दिया। तो ये छोटे छोटे कॉन्सेप्ट भी मैं आपको सिखाते जा रहा हूं, ये कॉन्सेप्ट किस तरह से अप्लाई करते हो ratio and proportion में। चलिए, तो ऑप्शन हमारा डी करेक्ट आंसर हो गया। अठारह सात दो हजार तेईस को लेटेस्ट पेपर का आया हुआ क्वेश्चन था। Move to the next question. Next question देखो क्या दिया गया हमारे पास, फोर्थ Proportion बताना है। मैंने बताया था आपको तीन नंबर ए बी सी हो तो फोर्थ Proportion क्या होता है। फोर्थ Proportion मैंने बताया था, डायरेक्टली याद रख लो, P B into C by by A. देखो जैसे ये बी ए बी सी है तो बी इंटू सी यानी 192 इंटू टू वन सिक्स बाई ए, ए कितना है 144। अब आपको टेबल की नॉलेज है तो आप आसानी से करोगे। मैं कई बार बोल चुका हूं कि आपको वन टू थर्टी तक टेबल पता होना चाहिए फिंगर टिप्स पे। 31, 37, 36, 45 एंड 73। इसके अलावा ये एक्स्ट्रा पांच टेबल आपको पता होना चाहिए। 36 इंपॉर्टेंट है, 45 इंपॉर्टेंट, 36 आपको कहां पे मेंसुरेशन में भी यूज होता है, एज वेल एज आपको डीआई में काम आता है। 45 आपको बहुत इंपॉर्टेंट है, 73 इंपॉर्टेंट है, 37 और 30, देखो जैसे 36 इंटू फोर, thirty six into four, thirty six into six, मेरे को 36 का टेबल था इसलिए हमने कर लिया। अब देखो चार से करोगे फोर फोर जा सिक्सटीन, फोर एट जा, हमारे पास आया forty eight into six. Unit digit देखो eight into six, unit digit eight आना चाहिए। ये यूनिट डिजिट यहाँ पे वन है, यहाँ पे फोर है, यहाँ पे नाइन है, हटा दो तीनों। मल्टीप्लाई करना जरूरी है क्या? नहीं जरूरी है। मल्टीप्लाई करके अगर आप टाइम वेस्ट कर रहे हो तो आप रॉन्ग डायरेक्शन में हो। फिर भी अगर मल्टीप्लाई करना है तो देखो कैसे करोगे, चालीस इंटू छह दो सौ चालीस, आठ इंटू छह अड़तालीस, दो सौ चालीस और अड़तालीस टू एट्टी एट आ गया। इस तरह से कर सकते हो। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट में देखो क्या दिया गया, ए वेरी डायरेक्टली एज इतना, ये कहा गया है, यानी ए जो है डायरेक्टली वेरी कर रहा है बी प्लस एटीन से। अब ए के लिए देखो ध्यान से, इस Proportion को हटाने के लिए हम एक कांस्टेंट टर्म लेंगे, यानी k into B plus eighteen, ये हमारा क्या होगा, मेन इक्वेशन हो गया। हाँ जी, मेन इक्वेशन हो गया, इक्वेशन फर्स्ट, और ये मेन इक्वेशन हो गया। अब जो क्वेश्चन कहा जाए उसके अकॉर्डिंग हम क्वेश्चन को डील करेंगे। ध्यान से देखो, ए की वैल्यू 108, बी की वैल्यू 36। ध्यान से देखो, ए क्या है 108, के इंटू बी क्या है 36, 36 प्लस 18। अब आ जाओ ध्यान से देखो, 108 ऐसे ही रहने दो, के इंटू ये कितना हो जाएगा 40 और 14 यानी 54, ये टू टाइम्स में इसका है डबल, यानी के की वैल्यू हमारे पास आ गई 2। अब के टू आ गया, अब इस के को यहां पे हम रखेंगे तो ध्यान से देखो, और हमें अब क्या निकालना है, find the value of A, A की वैल्यू बतानी है जब बी क्या हो 68 हो। तो देखो ध्यान से इस इक्वेशन में रखो, ए बताना है यानी ए निकालना है, इज इक्वल टू बी के बारे में के की वैल्यू कितनी है 2, 2 इंटू हम इस इक्वेशन में रख रहे हैं रेड कलर वाला इक्वेशन में, बी प्लस 18 यानी बी कितना है 68 प्लस 18। अब देखो ध्यान से समझो बात को, यहां पे देखो 2 इंटू ये कितना हो गया 60 प्लस 10 70, 70 और 16 यानी 86। अब देखो ध्यान से 6 दूनी 12, 8 दूनी 16, एक 17, 172 आ गया। 172 is the right answer. वैसे भी ये मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं थी। यूनिट डिजिट 6 इंटू 2, यूनिट डिजिट 2, यूनिट डिजिट देखो यहाँ पे 5 है, यहाँ पे 6 है, यहाँ पे 7 है, यहाँ पे 2 है, एक ही जगह 2 था तो भी कर सकते थे। 19/7/2023 का क्वेश्चन पूछा हुआ क्वेश्चन था, ये आसानी से हमने कर लिया। चलिए मूव टू द नेक्स्ट. देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया है, ध्यान से देखिएगा। Two number are respectively 17% and 15% more than the third number. First, second and third की बात की गई, तीन नंबर। अगर थर्ड नंबर को अगर 100 करूं, सपोज करूं, तो ये इससे फर्स्ट जो है 17% ज्यादा है यानी 117 हो गया, और सेकंड जो है 50% ज्यादा, 100 से 50% ज्यादा यानी 50 ज्यादा यानी 150 हो गया। अब हमें रेशियो क्या चाहिए, टू नंबर का जो नंबर ये था इसका रेशियो निकाल लो। देखो ध्यान से रेशियो निकालना है, अगर रेशियो निकालना है ये किससे कैंसिल होगा, 7 1 8 1 9, 3 से हो रहा है, यहां भी 3 से हो रहा है, 3 से कर लो, 3 3 जा 3 9 जा, 3 से 50, यानी जो आपका रेशियो आ गया 39 50। कौन सा option, option number B. CGL 19/7/2023 को फोर्थ शिफ्ट में पूछा हुआ क्वेश्चन था। तो जो क्वेश्चन जिस तरह से है उस तरह से हम आसानी से कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया, ध्यान से समझना। राधिका ऑन, राधिका के बाद क्या है, दो डॉग हैं, थ्री रैबिट्स हैं एंड फोर पैरेट्स हैं। राधिका के पास क्या है, dog, rabbits and veg as well as parrots. कितने कितने हैं, ये दो है डॉग्स, तीन रैबिट्स है और कितने, चार पैरेट हैं यानी तोते हैं। ये क्या है, पूरे के पूरे पेट्स हैं यानी जानवर है, एनिमल जानवर है यानी पालतू जानवर है। What is the ratio of number of rabbits, rabbits के, की नंबर बतानी है to the total number of pets Radhika owns, यानी राधिका नंबर रेशियो किसका बताना है, रैबिट्स का और टोटल जो पालतू जानवर थे टोटल का। तो रैबिट्स कितना है देखो तीन यूनिट आउट ऑफ टोटल की बात बोली गई, इन तीनों का सम चार तीन सात दो नौ, रेशियो यही बताना था, वन इज टू थ्री आ गया।
देखो one is to three, option number B. CGL बीस सात दो हजार तेईस को पूछा गया था, आसानी से हमने कर लिया। नेक्स्ट ए देखो ध्यान से, A is to B proportion B is to C, मैंने लिखना बताया था, क्या लिखोगे, A by B is equal to B by C, यही लिखते हो, Proportion का मतलब यही है। बी अगर 96 है then which of the following can be possible pair of A and C. ध्यान से देखो, कॉमन सेंस लगाओ। अगर मैं यहां से बात करूं तो बी स्क्वायर क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो B square is equal to A C आ गया, ए सी इज इक्वल टू कितना हो गया, B square, B square 96 into ninety six। अब देखो ध्यान से समझना बात को, अब हमें कौन सा कहा गया कि कौन सा पॉसिबल होगा ए और सी के लिए, तो ध्यान से देखो हमारे पास पहले देखो ए 24 है ना, तो 24 करने के लिए इसका टेबल 24 चौके छियानवे होता है, 24 इंटू फोर इंटू नाइन्टी सिक्स और 4 में 24 ऐसे ही रहने दो, 96 का मल्टीप्लाई करोगे तो 6 चौके 24, 36 और 2 38, यानी 24 इंटू थ्री एट्टी फोर होना चाहिए। ए अगर 24 है और सी जब 384 होगा तो मैच करेगा, सी तो 374 है यानी गलत है, यानी हमारा जो पहला स्टेटमेंट हमने पॉसिबिलिटी नहीं हो सकती, और जो हो जाएगा वो आंसर हो जाएगा। देखो बी ए थर्टी टू है, सी टू एट एट है। देखो यहां से देखो, इसको जानते हो बत्तीस इंटू तीन होता है छियानवे इंटू नाइन्टी सिक्स। अब देखो थर्टी टू को ऐसे ही फिक्स रखो, इन दोनों का मल्टीप्लाई करो, छेतली अट्ठारह सत्ताईस और एक अट्ठाईस मल्टीप्लाई कर दिया, ए इन दोनों का प्रोडक्ट ही ए है, यानी ये हमारा जो है वो मैच कर रहा है। आगे चेक करने की हमें नीड नहीं है क्योंकि हमारा आंसर आ चुका। हमने क्या किया, इतनी टेबल तो पता होनी चाहिए ना, वन टू मैंने क्या बोला था, वन टू थर्टी तक टेबल तो पता होना चाहिए। जैसे ट्वेंटी फोर का टेबल ट्वेंटी फोर इंटू फोर कितना होता है ninety six, twenty four into three कितना होता है seventy two, twenty four into five कितना होता है वन ट्वेंटी, इतना सबसे पता होना चाहिए। ट्वेंटी फोर इंटू सिक्स कितना होता है वन फोर्टी फोर। ये सारी चीजें तो आपको फिंगर टिप से पता होना चाहिए। जैसे twenty four into eight one ninety two पता होना चाहिए, तो ये सारी चीजें फिंगर टिप से होनी चाहिए। अब जैसे वैसे ही thirty two into three ninety six होता है, थर्टी टू इंटू टू कितना होता है सिक्सटी फोर होता है। तो ये सारी चीजें आपको थोड़ा बहुत तो नॉलेज होनी चाहिए। तो उस तरह से हमने आसानी से क्वेश्चन तक पहुंच गए। सीजीएल बीस सात दो हजार तेईस को पूछा गया। मेरे को सिर्फ सॉल्व करना होता ना तो मैं यहीं पे बता के खत्म कर देता। मैं आपको क्यों ये सारी चीजें बता रहा हूं, क्योंकि अगर ये चीजें हैं ना तो आप कैलकुलेशन स्पीड कैलकुलेशन स्पीड आपकी ऑटोमेटिकली बढ़ जाएगी और आप कभी भी कैलकुलेशन बैरियर नहीं होगा एग्जाम में। चलिए move to the next. Next में देखो क्या दिया गया है क्वेश्चंस में, ध्यान से देखना।
Three number are in the ratio, किस रेशियो में है, इस रेशियो में कौन सा, four by five is to five by six is to nine by ten के रेशियो में है। आगे the difference between the smallest okay and greatest is twelve, यानी जो सबसे छोटा होगा और सबसे बड़ा दोनों का डिफरेंस होना चाहिए। अब पहले इसको हमें सोल्व करना पड़ेगा। सोल्व करने के लिए जो डिनोमिनेटर है पांच छह और दस, इसका हम लेते हैं LCM. LCM कितना हो जाएगा तीस, तो तीस से सभी में तीस से सभी में मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो तीस में इसमें की मल्टीप्लाई करेंगे, वैसे देखो अलग अलग कर लो तो जल्दी हो जाएगा। देखो इसमें भी तीस का मल्टीप्लाई कर लो, इसमें भी तीस और इसमें भी तीस का मल्टीप्लाई, तो पांच से छह यानी ट्वेंटी फोर हो गया। यहाँ पे देखो छह से पांच यानी कि पच्चीस हो गया, और यहां से दस से तीन यानी कि सत्ताईस हो गया। हमारा आ गया। ये क्या आया, इस फ्रैक्शन को हमने कंप्लीट रेशियो में बदल दिया। अब जो कहा जाए स्मॉलेस्ट कौन है इसमें ये, और ग्रेटेस्ट कौन है ये, इन दोनों का डिफरेंस, इन दोनों का डिफरेंस यहां पे कितना है तीन यूनिट। क्वेश्चंस के अकॉर्डिंग वो कितना है बारह, जिसका दिया गया उससे डिवाइड। आगे बोलते हैं क्या निकालना है, the number which neither smallest nor greatest, ना तो वो छोटा हो ना ही वो बड़ा हो, यानी मिडिल वाला निकालना है, ना तो ये छोटा है ना ही बड़ा है। 25 यूनिट की वैल्यू निकालनी है। ध्यान से देखोगे तीन से चार, चार इंटू पच्चीस यानी हंड्रेड आपका आंसर हो जाएगा। लेकिन क्या हम इतना भी करते नहीं करते, हमारा जब ये आ गया था ना, देखो ध्यान से 24, 25, 27, यहां पे आप एक स्टेप्स हटा सकते थे, ये नहीं भी करते तो हमारा आंसर आ जाता। कैसे, हमें जो निकालना है ना तो वो सबसे बड़ा हो ना ही सबसे छोटा, यानी मिडिल नंबर, यानी 25 का क्या होना चाहिए आंसर मल्टीपल होना चाहिए, यानी 25 का टेबल में आंसर आना चाहिए। देखो 25 से 96 नहीं आएगा, ये नहीं आएगा, 25 इंटू फोर होता है 100, तो आंसर आ चुका। फिर भी आप एक स्टेप्स कर सकते हो, जिसको टेबल की नॉलेज नहीं हो तो वो आप ये कर सकते हो, अदरवाइज इसको अवॉइड करोगे। छोटी छोटी स्टेप्स अवॉइड करते ही आप एग्जाम में सबसे कम टाइम में आप क्वेश्चन बनाना शुरू कर दोगे। तो छोटी छोटी चीजों को हटाया करो, लिखना कम करो। चलिए नेक्स्ट, एक पोल है जिसकी लेंथ इतनी सेंटीमीटर दी गई है, it colour saffron white and green in the ratio, यानी एक पोल है सिंपल, उसको तीन कलर में किया गया है, saffron white as well as green, उसका ratio six is to seven is to eight दिया गया है। आगे बोला गया है the length of green part, green part का रेशियो बताना है। तो देखो ध्यान से खुद सोचो, ग्रीन पार्ट है कितना एट आउट ऑफ टोटल सात छह तेरह आठ सात पंद्रह छह इक्कीस, और पोल की लेंथ है कितनी नाइन जीरो थ्री जीरो। चलो ध्यान से देखो, इक्कीस से इक्कीस चौ चौरासी, तिरसठ बचा इक्कीस तिया तिरसठ, यानी इतना हो गया। मल्टीप्लाई कर लो, जीरो आठ लिखे चौबीस, बत्तीस और दो चौंतीस।
यानी इतना सेंटीमीटर आ गया ऑप्शन कौन सा, ग्रीन पार्ट। दूसरा अगर ऐसे नहीं करना चाहता ऐसे कर सकते हैं। देखो ध्यान से, सबसे पहले आठ सात पंद्रह छह इक्कीस, इक्कीस यूनिट की वैल्यू क्वेश्चंस में कितना दिया गया है नाइन जीरो थ्री जीरो, हमें निकालना क्या है ग्रीन पार्ट यानी आठ यूनिट की वैल्यू। इक्कीस चौ चौरासी, इक्कीस चौ चौरासी, इक्कीस तिया तिरसठ, फिर मल्टीप्लाई करोगे तो वहीं आएगा थ्री फोर फोर जीरो। तो आपको जैसे मर्जी है, आपके टीचर ने जिस वे से बताया है उस वे को फॉलो कर सकते हो। चलिए, और सारे क्वेश्चन सीजीएल चौबीस सात दो हजार तेईस को फोर्थ शिफ्ट में पूछा गया है। Next, which of the following is lowest. देखो चार ऑप्शन है, एट बाई नाइनटीन, दूसरा है हमारे पास फिफ्टीन बाई थर्टी एट, तीसरा है हमारे पास सेवनटीन बाई थर्टी एट और चौथा है हमारे पास क्या है thirteen by nineteen, thirteen by nineteen. तो एक कॉन्सेप्ट होता है, इसमें हमें ग्रेटेस्ट लोएस्ट कुछ भी कहे हम आसानी से कर लेंगे। पहला हम क्या करते हैं, डिनोमिनेटर जो है उसको सेम कर दो, अगर सेम बन रहा है ना डिनोमिनेटर सेम कर दो। तो देखो ध्यान से, अड़तीस अड़तीस है, ये सेम बनाने के लिए दो से ऊपर दो से नीचे मल्टीप्लाई कर दो, सेम बन गया डिनोमिनेटर। यहाँ अड़तीस बनाना है, दो से ऊपर दो से नीचे सेम हो गया, यानी ये कितना हो गया, ये जो आया हमारा सोलह बाई थर्टी एट हो गया, और ये जो आया twenty six by thirty eight आ गया। उसी चीज को लिख सकता हूं ना। चलो अब देखो ध्यान से, हर में हमने क्या कर दिया, सभी में मैं यहां पे थोड़ा सा कलर आपको दिखाना चाहूंगा, हाईलाइट करके कौन सा कलर ले लूं जो आपको बेटर दिखे। देखो ध्यान से, जब हमारे पास डिनोमिनेटर सेम हो जाए, जब हमारे पास डिनोमिनेटर सेम हो जाए तो हम सिर्फ देखते हैं न्यूमरेटर, जिसका न्यूमरेटर स्मॉल वो सबसे स्मॉल, जिसका न्यूमरेटर सबसे बड़ा बिग, यानी वो सबसे नंबर बिग होगा। तो चेक कर लो, देखो ध्यान से, अगर मैं बात करूं यहां पे एक स्टेप्स, सभी का सभी का डिनोमिनेटर सेम है, तो जिसका न्यूमरेटर बड़ा, जिसका न्यूमरेटर बड़ा वो सबसे ज्यादा वैल्यू बड़ी होगी। देखो सोलह, पंद्रह, सत्रह और छब्बीस में हमें चाहिए लोएस्ट, लोएस्ट यानी सबसे छोटा कौन है, पंद्रह है, तो ये सबसे लोएस्ट हो जाएगा, यानी फिफ्टीन बाई थर्टी एट लोएस्ट हो जाएगा। अगर मैं बोल देता ग्रेटेस्ट कौन होगा तो पंद्रह, सोलह, पंद्रह, सत्रह और छब्बीस में छब्बीस है, यानी ये ग्रेटेस्ट हो जाएगा, यानी थर्टीन बाई नाइनटीन क्या हो जाता, सबसे ग्रेटेस्ट हो जाता इन सभी में। और ये क्या था हमारा स्मॉलेस्ट। तो आपको कॉन्सेप्ट भी सिखा दिया ताकि आपको कोई भी प्रॉब्लम ना आए कभी भी। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट में देखो क्या दिया गया है, ए सेवन स्टोरे बिल्डिंग यानी सात मंजिला इमारत है जिसकी शैडो कितनी अट्ठाईस अट्ठाईस मीटर लॉन्ग शैडो बन रही है। Okay, the number of storey यानी कि कितना मंजिला बिल्डिंग होगा ऑफ हुज शैडो अगर अड़तालीस बन रहा हो। देखो ध्यान से, ये क्वेश्चन बहुत ही आसान है, कैसे, Proportion से रिलेटेड है, दो तरीके से मैं बताऊंगा। देखो ध्यान से, सेवन किसके किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, अट्ठाईस को, तो एक किसको रिप्रेजेंट करेगा, चार को, यानी सात मंजिला बिल्डिंग के लिए 28 सेंटीमीटर 28 मीटर का शैडो बन रहा है तो एक के लिए चार, हमें उल्टा चाहिए 48 के लिए कितना बनेगा, 48 के लिए ये इसका मल्टीप्लाई करो 12, तो यहां भी मल्टीप्लाई कर लो 12, यानी कितना हो गया 12, यानी 12 मंजिला बिल्डिंग की जरूरत पड़ेगी, यही तो पूछा गया है, ऑप्शन नंबर ये। दूसरा तरीका देखो ध्यान से, दूसरा तरीका सात स्टोरी बिल्डिंग के लिए कितनी रिक्वायरमेंट है, 28, हमें लेकिन ऐसे उल्टा करना पड़ेगा, इससे बेटर है दूसरा वे। देखो ध्यान से, सात मंजिला बिल्डिंग है उसकी साइडो कितनी बन रही है 28, एक्स मंजिला बिल्डिंग है उसकी साइडो कितनी बन रही है 48, यही तो सोल्व करना है। सेवन से फोर टाइम्स में फोर से ट्वेल्व, ट्वेल्व यानी x by twelve is equal to कितना हो गया वन, यानी एक्स की वैल्यू कितनी आ गई ट्वेल्व, जो निकालना था हमने आसानी से निकाल लिया। अब जिसमें आप कंफर्टेबल हो वो यूज कर लो। सीजीएल छब्बीस सात दो हजार तेईस को थर्ड शिफ्ट में पूछा गया क्वेश्चन था। चलिए move to the next. Next में देखो क्या दिया गया है, what smallest positive number should be subtracted from two and three so that four is the third proportion. पहला बात, अगर दो नंबर ए और बी है तो थर्ड Proportion जो होता है, थर्ड Proportion वो क्या होता है, बी स्क्वायर बाई ए, यही होता है। सबसे पहले देखो क्या नंबर इसमें से घटाया जाए, मान लेता हूं एक्स घटाया जाए तो टू माइनस एक्स नंबर हो गया और थ्री माइनस एक्स, तो इसका थर्ड Proportion क्या होगा, थर्ड Proportion होगा बी स्क्वायर माइनस ए, यानी थ्री माइनस एक्स का होल स्क्वायर बाई ए, यानी टू माइनस एक्स। और third proportion according to the question है कितना, फोर। अब एक्स की वैल्यू इसमें मत पुट करो, सोल्व करो, डायरेक्टली देखो, गो थ्रू ऑप्शन, पहला ऑप्शन लो, पहला ऑप्शन लूंगा, यहां पे रख के देखते हैं, थ्री माइनस वन यानी टू, टू का स्क्वायर चार, टू माइनस वन यानी वन, चार मैच कर रहा है, हाँ जी, तो यही आंसर हो जाएगा, आगे हमें चेक करने की जरूरत नहीं है। सीजीएल छब्बीस सात दो हजार तेईस को पूछा गया था। चाहते तो आप ये भी हटा सकते थे, चाहते तो आप इतना भी नहीं कर सकते, आप ऐसे कर सकते थे डायरेक्टली। देखो कैसे, क्या सबस्ट्रैक्ट करें कि Proportion आ जाए, फोर Proportion आ जाए, तो टू माइनस वन लेते हैं पहला ऑप्शन, तो two minus one one, three minus one two, इसका थर्ड Proportion क्या होगा, बी स्क्वायर बाई एट यानी टू स्क्वायर बाई वन, यानी कितना आ गया चार, और आंसर थर्ड Proportion चार ही आना चाहिए, तो हमारा आंसर डायरेक्टली आ जाता है। इतना भी आप स्टेप्स बचा सकते थे डायरेक्टली करके। तो सिर्फ आपको कॉन्सेप्ट नहीं, ये था कॉन्सेप्ट, वो था स्मार्ट अप्रोच, कि स्मार्ट अप्रोच भी करने आना चाहिए। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट देखो हमारे पास है फाइव बाई सिक्स, दूसरा है हमारे पास सेवन बाई नाइन, तीसरा है हमारे पास इलेवन बाई ट्वेल्व एंड फोर चौथा है हमारे पास थर्टीन बाई एटीन। हमें चाहिए इनमें से स्मॉलेस्ट कौन सा होगा, स्मॉलेस्ट बताना है। स्मॉलेस्ट कैसे बताओगे, ध्यान से देखो, कंपेयर कर लो, देखो कंपेयर करते हैं कैसे, समझना बात को।
अगर मैं बात करूं कंपेयर, एक तो तरीका इस तरह से किया जा सकता है, हमें लोएस्ट चाहिए ना, देखो ध्यान से क्रॉस मल्टीप्लाई करो, नौ पांचे पैंतालीस, सात छक्के बयालीस, पैंतालीस और बयालीस, बताओ कौन बड़ा है, ये, यानी ये सबसे बड़ा होगा, बड़ा होगा तो इसको हमें बड़ा होगा तो जो छोटा होगा उसको लेंगे, क्योंकि हमें लोएस्ट चाहिए ना। एक मिनट, फोन आ रहा है किसका, चलिए बाद में हम फोन को रिसीव करेंगे, क्वेश्चन पे आते हैं। तो ये हमारा बड़ा होगा तो बड़ा तो ले नहीं सकते। अब देखो इन दोनों को कंपेयर करो, इन दोनों को देखो ध्यान से, ये सबसे छोटा, इन दोनों में छोटा कौन हो गया, ये हो गया, क्योंकि जिधर साइड छोटा आएगा। अब इसका मल्टीप्लाई करो, बारह सते चौरासी, ग्यारह नवा निन्यानवे, बताओ कौन बड़ा है, ये बड़ा है, यानी ये बड़ा हो गया। अभी भी छोटा कौन है, ये रहा छोटा। अब इससे सेवन बाई नाइन और थर्टीन बाई एटीन में कौन छोटा बड़ा होगा, तो देखो ध्यान से, एक तो तरीका इसका बेस भी सेम कर सकते हो, एक तो मल्टीप्लाई कर लो, अठारह सात एक सौ छब्बीस और तेरह नवा एक सौ तेरह नवा एक सौ सत्रह, बताओ कौन बड़ा है, ये बड़ा, यानी सेवन बाई नाइन बड़ा हो गया, तो सबसे स्मॉलेस्ट कौन सा हो गया, ये कौन सा आ गया, तेरह बाई एटीन। दूसरा ये भी सोच सकते थे, देखो ध्यान से कंपेयर एक और तरीके से कर सकते हो, five by six, seven by nine, तीसरा है इलेवन बाई ट्वेल्व और चौथा है हमारे पास थर्टीन बाई एटीन। देखो ध्यान से, मैंने आपको क्या बताया था कि डिनोमिनेटर सेम कर सकते हो। देखो यहाँ पे छह है, इसको सेम बनाने के लिए देखो ध्यान से, सेम बनाने के लिए तीन से मल्टीप्लाई करोगे तो पंद्रह बाई अठारह हो जाएगा। हाँ जी, देखो यहाँ इसको अठारह बनाना है तो तीन से मल्टीप्लाई कर, सॉरी दो से मल्टीप्लाई करोगे तो रुको, दो से मल्टीप्लाई करोगे तो ये कितना हो जाएगा, चौदह बाई अठारह हो गया। अब इन तीनों में देख लो, जिसका बेस इसका, इसका और इसका बेस यानी डिनोमिनेटर सेम है, तो देखो पंद्रह, चौदह और तेरह में कौन सबसे छोटा है, सबसे छोटा ये तेरह है, तो ये दोनों तो क्या होंगे, बड़े नहीं हो सकते, सबसे लोएस्ट हुआ। अब ग्यारह बाई बारह और तेरह बाई अठारह में हमें चेक करना है क्या कि छोटा कौन सा होगा, तो देखो ध्यान से मल्टीप्लाई कर लो ना, इसमें इसका मल्टीप्लाई करोगे ग्यारह का वन नाइनटी एट आ गया, बारह इंटू तेरह कितना होता है, वन फिफ्टी सिक्स होता है। बताओ कौन बड़ा, ये बड़ा, यानी ये बड़ा होगा, तो सबसे छोटा कौन सा होगा, स्मॉल, ये हो जाएगा। तो ये था दूसरा अप्रोच। आपके अगर कॉन्सेप्ट क्लियर है, स्मार्ट अप्रोच क्लियर है, तो कितना भी लैंग्वेज बढ़ा दे, कितना भी डाटा चेंजेस कर दे, कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा। Option number B is the right answer. ये क्वेश्चन सीजीएल बी सत्ताईस सात दो हजार तेईस को फर्स्ट शिफ्ट में पूछा हुआ क्वेश्चन था, राइट। समझ में आ गया होगा दोनों कॉन्सेप्ट। चलिए अब आते हैं, अब आपके माइंड में ये आ रहा होगा सर कि आपने ये कैसे कर दिया, 12 इंटू थर्टीन वन फिफ्टी सिक्स कैसे लिख दिया। देखो मैंने कई बार कुछ डाटा याद करने के लिए बताया था कि 36 इंटू फाइव होता है 180, फोर्टी फाइव इंटू फोर होता है 180, ग्यारह इंटू बारह होता है 132, ठीक है। इस तरह से मैंने बारह इंटू तेरह बताया था कि 156 होता है। कुछ डाटा आपको फिंगर टिप्स पे पता होना चाहिए। दूसरी बात, आपको 18 में 18 का मल्टीप्लाई करना था तो आप जानते हो 11 का मल्टीप्लाई दुनिया में कोई नंबर से आसान होता है, आठ आठ एक नौ और एक, इसीलिए मैंने 198 डायरेक्टली लिख दिया था। चलिए नेक्स्ट।
If third proportion of इतना एंड इतना इज 48, थर्ड Proportion क्या होता है, बी स्क्वायर बाई ए, ए और बी, बी स्क्वायर यानी फोर एक्स वाई का होल स्क्वायर अपॉन ए, ए कितना है थ्री एक्स स्क्वायर और ये किसके बराबर है 48। चलो हमें वाई बताना है ना, देखो ध्यान से, एक्स स्क्वायर यहाँ पे है, एक्स स्क्वायर करोगे कैंसिल, अब ये कितना चार का स्क्वायर सोलह, y square upon three is equal to forty eight, सोलह से थ्री टाइम्स में y square is equal to nine, हमें पॉजिटिव वैल्यू लेना है y का, तो y की वैल्यू कितनी हो जाएगी अंदर root nine plus plus minus nine होगा, यानी प्लस माइनस थ्री आएगा, लेकिन हमें पॉजिटिव लेना है यानी y की वैल्यू थ्री आ जाएगी। ऑप्शन नंबर सीजीएल सत्ताईस सात दो हजार तेईस को थर्ड शिफ्ट में पूछा गया था। दूसरा आपके माइंड में ऐसे भी इतना भी करने की जरूरत नहीं थी, डायरेक्टली कर सकते थे। कैसे, बी स्क्वायर बाई ए यानी सोलह एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर, हमने बी स्क्वायर कर दिया by a three x square is equal to forty eight. तो ध्यान से x square x square cancel, सोलह से तीन टाइम्स में वाई स्क्वायर नाइन, तो वाई की वैल्यू कितनी आ जाएगी थ्री, तो डायरेक्टली स्टेप्स बचा सकते थे। चलिए move to the next. Avinash monthly salary कितनी है fifty thousand, okay. His monthly expenditure कितना है अठारह हजार। देखो ध्यान से, एक अविनाश है, अविनाश की क्या कहा गया है कि मंथली सैलरी जो इनकम है पचास हजार यानी पचास के इनकम है, और खर्चा उसका कितना एक्सपेंडिचर जो है अठारह के, तो सेविंग कितना होगा अविनाश की, पचास माइनस अठारह यानी कितना हो जाएगा थर्टी टू हो जाएगा, थर्टी टू के। ये सेविंग का आ गया अविनाश का। आगे बढ़ते हैं राधिका के बारे में, राधा के बारे में कहा गया, राधा की मंथली सैलरी है सिक्सटी थाउजेंड, हर मंथली एक्सपेंडिचर चौबीस हजार, तो सेविंग क्या होगा। देखो ध्यान से, राधा की सैलरी है मंथली सिक्सटी के, खर्चा है चौबीस के, तो सेविंग साठ माइनस चौबीस कितना हो जाएगा, तो ये हो गया ट्वेंटी सिक्स के हो गया, नहीं ये पांच में से दो जाएगा तीन, थर्टी सिक्स के हो गया। के मतलब थाउजेंड, के मतलब थाउजेंड, के रिप्रेजेंट करता है थाउजेंड को, हम शॉर्ट में बार बार वन डबल जीरो लिख, वन ट्रिपल जीरो लिखने की जरूरत नहीं है। अब देखो ध्यान से, हमें पूछा क्या गया, find the Radha saving to Avinash saving. बहुत सारे लोग ध्यान से नहीं देखते हैं, राधा पहले पूछा गया यानी राधा की सेविंग और अविनाश की सेविंग का रेशियो। राधा की सेविंग है कितना इतना, अविनाश की है कितना इतना, यानी थर्टी सिक्स के इंटू थर्टी टू के, के से तो के कैंसिल हो गया, चार से फोर से फोर नाइन जा, फोर से फोर एट जा, यानी नाइन इज टू एट होगा। बहुत सारे लोग क्या कर देते हैं, इन दोनों का रेशियो पूछ रहा है तो thirty two is to thirty six और क्या हो गया चार से एट नाइन, गलत हो जाएगा क्योंकि पहले पूछा गया है राधा का, तो राधा पहले लिखना पड़ेगा, तो ये आंसर होगा। समटाइम्स आप सिली मिस्टेक भी कर देते हो, वो भी चीज यहाँ पे मैं सिखा रहा हूँ कि सिली मिस्टेक एग्जाम में नहीं करना है। सत्ताईस सात दो हजार तेईस को थर्ड शिफ्ट में पूछा हुआ क्वेश्चन था। नेक्स्ट नेक्स्ट देखो क्या दिया गया, the ratio of cheese to sauce for a single pizza is one cup and half cup, यानी एक है चीज और दूसरा है सॉस, एक कप है ये और ये कितना है, हाफ कप, रेशियो लेगो क्रॉस मल्टीप्लाई यानी टू इज टू वन, इसका काम हो गया खत्म। यानी सिंपल टू इज टू, देखो ध्यान से, कप और सॉस की बात की गई है, सॉरी चीज और सॉस की बात की गई है। ये है वन कप चीज और half cup sauce, cross multiply करोगे तो टू इज टू वन आ जाएगा, तो यानी इसका रोल खत्म हो गया। ये लिखने का तरीका। अब आ जाओ, Rama use 15 cup sauce to make number of pizza, how many how many cheese did she use this pizza. कितना कप सॉस यूज किया जा रहा है, पंद्रह। सॉस यहाँ पे कितना यूनिट है, one unit, one unit represent कर रहा है पंद्रह। हमें चाहिए चीज कितना टाइम्स, पंद्रह टाइम्स। चीज कितना है, दो यूनिट, यानी पंद्रह टाइम्स, यानी थर्टी हो गया, यानी थर्टी कप चीज की जरूरत पड़ेगी। Option number D. Simple question, graduate level यानी सीजीएल के सत्ताईस छह दो हजार तेईस के फोर्थ शिफ्ट में पूछा हुआ क्वेश्चन था। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट में देखो क्या दिया गया है। Out of total income a family save saves 15%, okay, the rest amount he spent in three types of expenditure, health, education and food. किस रेशियो में, इस रेशियो में। देखो ध्यान से क्या कहा गया है कि एक फैमिली की इनकम मान लेता हूं, इनकम क्या है फैमिली की हंड्रेड, तो सेव कितना कर रहा है इनकम का पंद्रह परसेंट, पंद्रह परसेंट यानी सौ का पंद्रह परसेंट पंद्रह, तो खर्चा कितना करेगा एक्सपेंडिचर, सौ माइनस पंद्रह यानी पचासी। ये हमारा डाटा लिख दिया गया। जो खर्चा है देखो ध्यान से, जो अमाउंट स्पेंट है, स्पेंट यानी खर्चा जो है उसको तीन टाइप में खर्च कर रहा है। एक्सपेंडिचर देखो है तीन टाइप में, हेल्थ, आगे एजुकेशन और तीसरा क्या है फूड। उसका रेशियो कितना है one is to two is to two, यानी एक्सपेंडिचर का रेशियो है। आगे बढ़ते हैं, अब क्वेश्चन में देखो क्या दिया गया है, समझना ये तो सभी लोग जानते हैं। The income is 300 less than the thrice the expenditure incurred on education, यानी इनकम जो है 300 लेस है थ्राइस द एक्सपेंडिचर, और वो भी किसका, एजुकेशन का। तो पहले हम ये तो कर लें, देखो ध्यान से, एक्सपेंडिचर टोटल है कितना 85, तो पहले देखो ध्यान से दो दो चार एक पांच, पांच यूनिट की वैल्यू क्वेश्चंस के अकॉर्डिंग देखो 85 है, एक यूनिट की वैल्यू कितना आ गया 17, तो एक यूनिट की वैल्यू 17, दो यूनिट की वैल्यू 34, दो यूनिट की वैल्यू कितनी हो गई 34, एक यूनिट अगर 17 को रिप्रेजेंट कर रहा है तो ये हमें पता चल गया। अब देखो ध्यान से, सबसे पहले थ्राइस द एक्सपेंडिचर, इस एक्सपेंडिचर रुको, thrice the expenditure of education, education ये है, इस कितना है 34, इसका थ्राइस करोगे तो कितना हो गया 102।
इनकम कितना था, देखो ध्यान से, ये हो गया ये इनकम कितना है 100। अब इससे क्वेश्चन में देखो क्या दिया गया है कि इनकम जो है कितना कम है, 300 लेस, यहां से यहां तक कितना कम है यूनिट में, दो यूनिट। दो यूनिट किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, 300 को, यानी दो यूनिट की वैल्यू क्वेश्चन में कितना है, 300 रुपए के बराबर है। अब जो क्वेश्चन में कहा जाए उसको देखते हैं, क्वेश्चन क्या निकालना है। क्वेश्चन निकालना है what is the difference between saving and the expenditure incurred on health. Saving कितना है 15 यूनिट और खर्चा जो है हेल्थ पे, हेल्थ पे खर्चा कितना है 17, सत्रह यूनिट, पंद्रह यूनिट और सत्रह यूनिट के बीच का डिफरेंस चाहिए। डिफरेंस कितना होगा दो यूनिट, और दो यूनिट किसको रिप्रेजेंट कर रहा था तीन सौ रुपए के लिए, तो आंसर आ जाएगा तीन सौ रुपया। देखो option number A is the right answer. CGL के पेपर में सत्ताईस छह दो हजार तेईस को लेटेस्ट पेपर है, उसके फोर्थ शिफ्ट में पूछा हुआ क्वेश्चन था ये। चलिए move to the next question. Next question में क्या दिया गया है, M denotes, M denote the mean proportion of इतना एंड इतना। मीन Proportion आप जानते हो, मीन Proportion एम है, उसकी मीन Proportion अंडर रूट सोलह into nine, A into B होता है ना अंडर रूट में, यानी कितना हो गया फोर इंटू थ्री, यानी मीन Proportion हो गया ट्वेल्व। आगे बढ़ते हैं, एन डिनोट, देखो एन जो है डिनोट कर रहा है third proportion of nine and third proportion, N जो है थर्ड Proportion है, और थर्ड Proportion होता है क्या, B square by A. B कितना है पंद्रह, पंद्रह इंटू पंद्रह बाई ए, ए का मतलब कितना हो गया नाइन। फॉर्मूला मैंने लिखवा चुका हूं सारा कुछ। देखो ध्यान से, थ्री से थ्री टाइम्स में, थ्री से पांच, थ्री से फाइव, यानी एन की वैल्यू कितनी आ गई ट्वेंटी फाइव। चलिए आगे बढ़ते हैं, हमें निकालना क्या है, देखो ध्यान से, हमें निकालना है ये find the value of five M plus three N निकालना है। अब देखो ध्यान से कैसे निकालोगे, एम के जगह पे ट्वेल्व और एन के जगह पे पच्चीस रखो। देखो ध्यान से, बारह इंटू पांच यानी साठ प्लस पच्चीस इंटू थ्री पचहत्तर यानी वन थर्टी फाइव आ गया। देखो कौन सा आंसर है one thirty five, option number C correct answer हो जाएगा। सीजीएल अट्ठाईस छह दो हजार तेईस को पूछा हुआ क्वेश्चन था। एक बार फिर से मैं लिखवा देता हूं सारा डाटा, देखो ध्यान से। अगर दो नंबर रहे ए बी, अगर आपसे बोले मीन Proportion तो वो होता है अंडर रूट ए बी, ये दूसरी बार रिपीट कर रहा हूं। ए बी सी तीन नंबर, ए बी दो नंबर गिवन हो और इसका बोले third proportion, third proportion, third proportion क्या होता है तो बी स्क्वायर बाई ए। अगर तीन नंबर गिवन हो ए बी सी और आपसे बोले फोर्थ Proportion क्या होगा, फोर्थ Proportion क्या होगा, तो वो होता है B into C by A. ठीक है, तो ये चीजें आपको पता होनी चाहिए। मैं यहां पे आपको क्या करने जा रहा हूं, रुक जाइएगा।
अगर मैं यहां से कोई बॉक्स ले सेलेक्ट कर सकता हूं ना, यहां से बॉक्स सेलेक्ट कर सकता हूं। ध्यान से देखिएगा, रुक जाइए, मैं आपको बॉक्स सेलेक्ट करके कलर में चेंज कर लेता हूं, ब्लू कलर। देखो ये सारी चीजें आपको पता होनी चाहिए। मैं यहाँ पे इसको क्या कर दूं, हम्म, ये ये तीनों आपको पता होना चाहिए, ये, ये और ये, ये तीनों कई बार रिपीट होगा, इसीलिए मैं अब ये लास्ट बार बता दिया, दोबारा अब रिपीट नहीं करूंगा। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट में देखो ध्यान से क्या दिया गया, हमारे पास दिया गया है two P is equal to three Q is equal to four R is equal to five S. ठीक है, हमें बताना है क्या, पी क्यू आर एस की रेशियो बताना है। ऐसे क्वेश्चन में हम करते क्या हैं, देखो ध्यान से, दो तीन चार और पांच का LCM लेते हैं। देखो तीन चार पांच का LCM कितना होगा, पांचों के बीच या साठ, साठ ऑलरेडी शामिल है, यानी साठ क्या हो गया LCM. अब इस साठ को दो से डिवाइड करो कितना आ गया तीस, इस साठ को दो तीन से डिवाइड करो यानी बीस, इस साठ को चार से डिवाइड करो यानी पंद्रह, इस साठ को पांच से डिवाइड करो यानी बारह। हमारा आंसर यही आ गया, तीस बीस पंद्रह बारह, तीस बीस पंद्रह बारह, ऑप्शन नंबर डी। ये क्वेश्चन पूछा गया सीजीएल के पेपर में अट्ठाईस छह दो हजार तेईस को पूछा गया है। हम क्या करते हैं, जो नंबर है उसका LCM लेते हैं, LCM से जो आया उसको डिवाइड करते जाते हैं, आंसर मिल जाएगा हमें। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया, ध्यान से देखो। In a company manufacturing three different product, three different product कौन कौन सा, ग्लास, प्लेट एंड बाउल। तीन प्रोडक्ट है, एक है ग्लास, एक है, एक रुको ध्यान से, एक है ग्लास, एक है प्लेट और एक है बाउल। क्वेश्चन में आते हैं, the number of plates is double the number of glass. जो ग्लास है उसका डबल कौन सा है, प्लेट्स है, यानी टू टाइम्स है। आगे बढ़ते हैं, the number of glass manufactured is twice the number of bowl. जो ग्लास का मैन्युफैक्चर्ड है, देखो ध्यान से, ग्लास का मैन्युफैक्चरिंग है वो ग्लास का, मैं कलर दूसरा ले लेता हूं, हरा कलर, बाउल, ग्लास का मैन्युफैक्चरिंग बाउल से क्या है, डबल है। तो पहले किससे, किसके बारे में इंफॉर्मेशन नहीं है, बाउल के बारे में, तो बाउल को मान लो वन यूनिट, बाउल को मानो एक, तो ग्लास क्या है इसका डबल, यानी ग्लास हो गया दो, और ग्लास का डबल कौन है, प्लेट, यानी दो का डबल यानी चार। हमारा डायरेक्टली हमने लिख दिया रेशियो इस फॉर्म में, और ये लिखने आपको आना चाहिए। किस तरह से मैंने आपको रिप्रेजेंट किया वो समझ गए होंगे। अब आगे बढ़ते हैं, what is the difference between number of plates, okay, to the number of bowl.
What is the difference between number of plates and number of bowl, total manufacturing, total manufactured by the company जितना, देखो ध्यान से, टोटल कितना हो गया चार दो छह एक सात, सात यूनिट की वैल्यू क्वेश्चंस में दिया गया है टू थ्री एट जीरो। हमें क्या कहा गया है, प्लेट्स और बाउल के बीच, प्लेट्स ये है और बाउल ये है, इन दोनों के बीच का डिफरेंस चाहिए तीन यूनिट। सात से देखो, सात से सतली के इक्कीस, सात चौ अट्ठाईस इतना आ गया, यानी एक हजार प्लस बीस यानी एक हजार बीस आ जाएगा। एक हजार प्लस एक सौ बीस होगा ना, सॉरी रुको, नौ सौ प्लस एक सौ बीस यानी एक हजार बीस आ गया। मल्टीप्लाई कर लो, जीरो चार तीन बारह, तो लिखे नौ एक दस, ऑप्शन नंबर डी। क्या हमें इतना भी करने की जरूरत थी क्या? ये स्टेप्स भी बचा सकते थे। कैसे, देखो ध्यान से, हमें निकालना क्या है, फोकस करो, प्लेट और बाउल का डिफरेंस, इन दोनों के बीच का डिफरेंस थ्री यूनिट, यानी जो आंसर जो होना चाहिए वो तीन का मल्टीपल होना चाहिए, तीन से डिवाइड होना चाहिए। देखो छह तीन नौ एक दस, तीन से डिवाइड नहीं होता, आठ छह चौदह तीन से डिवाइड नहीं होता, दो एक तीन एक चार तीन से डिवाइड नहीं होता, ये तीनों ऑप्शन तीन का मल्टीपल है नहीं, दो एक तीन यही था तीन का मल्टीपल। तो ये स्टेप्स भी आप बचा सकते थे, आप डायरेक्टली आंसर कर सकते थे। तो आप वीडियो सॉल्यूशन सिर्फ ये नहीं देखने के लिए आए हो, वीडियो सॉल्यूशन के लिए आप हर एक एस्पेक्ट्स आपको मैं यहाँ पे बता रहा हूं कि किस तरह से मैं क्वेश्चन को कम टाइम में एग्जाम में करना है। मूव टू द नेक्स्ट, आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। देखो ध्यान से नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया, three number in the given one fourth of twenty eight, चार से डिवाइड करोगे सात, यानी पहला आ गया सेवन, टू थर्ड ऑफ एटीन यानी थ्री से सिक्स यानी छह इंटू टू यानी कि ट्वेल्व, तीसरा नंबर है two by fifth of thirty five यानी पांच से सात, सात दूनी चौदह, ये हमारे पास तीन नंबर आ गया। अब क्वेश्चन क्या आ गया, what is the fourth proportion, यानी ए बी सी है, फोर्थ Proportion मैंने आपको बताया था वो क्या होता है, B into C by A, B into C यानी बारह इंटू चौदह बाई ए यानी सात दो यानी चौबीस आ गया हमारा फोर्थ Proportion. कौन सा आंसर देखो, सीजीएल का तीस छह दो हजार तेईस को शिफ्ट वन में पूछा हुआ क्वेश्चन था, लेटेस्ट पेपर अभी तक का है ये, क्योंकि सीजीएल दो हजार तेईस ही हुआ है, चौबीस की तो आप प्रिपरेशन कर रहे हो। तो यहां तक हम ऑलरेडी कंप्लीट कर चुके सिक्सटी क्वेश्चन तक। अगर आपको वीडियो सेशन पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कर दिया करो, दूसरा शेयर ऑनेस्टी से करो ताकि आपको इस बुक को मैं जितना जल्दी से जल्दी कंप्लीट करा सकूं, एंड कमेंट्स करके बताओ कि आपको हर एक वीडियो में क्या सीखने को मिलता है, और इससे कमेंट्स जरूर किया करो कि हेल्प मिल रहा है कि नहीं इस सीरीज से, आपके मैथ पढ़ने का नजरिया भी चेंज हो जाएगा। ठीक है, तो ये आप कर सकते हो। एक मेरा जो है ना, देखो एक मेरा जो है आपको मैं बता देता हूं, एक मेरा पेड कोर्स है।
स्टार्ट होने वाला है, उसमें अभी तक इंट्रोडक्शन वीडियो दिया गया है, फिफ्थ दिसंबर से वो स्टार्ट हो जाएगा। जो मैथ स्पेशल बैच है, मैथ स्पेशल, उस बैच में क्या है, पूरे के पूरे CGL, CPO, CHSL, MTS 2024 के लिए जो लोग प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके लिए बहुत ज़्यादा ये हेल्पफुल सीरीज है। दूसरा आईबी, एसीआईओ का एग्जाम होता है इंटेलिजेंस ब्यूरो का, इसके लिए वो हेल्पफुल है। थर्ड, आपको स्टेट लेवल के जितने भी एग्जाम होते हैं स्टेट लेवल के, उनके लिए भी ये बहुत ज़्यादा, मतलब इसमें सारे लेवल कवर अप किए जाते हैं, basic to advance level course math special batch में। फोर्थ सीडीएस एग्जाम हो गया, फिफ्थ रेलवे एग्जाम हो गया, अदर यूपी के एग्जाम यूपीएसआई हो गया, बिहार पुलिस एग्जाम, मतलब जितने भी स्टेट लेवल के गवर्नमेंट एग्जाम है वो सारे कवर अप किए जाते हैं सिर्फ एक सिंगल बैच में। और इस बैच की फी फाइव डबल नाइन रुपीज है फर्स्ट थ्री हंड्रेड स्टूडेंट्स के लिए। तो आप अभी तक ज्वाइन नहीं किए हो तो आप ज्वाइन कर सकते हो, बहुत ही मिनिमम फी है, वन ईयर की वैलिडिटी के साथ। आपको इन्फॉर्मेशन मैं बता देता हूं, इन्फॉर्मेशन कैसे आपको मिल जाएगा वो मैं अभी जस्ट आपको बता रहा हूं, रुक जाइएगा। देखो ये था बैच, इन इस बैच में आपको पूरा का पूरा हर एक चीज आपको बताई गई है कि किस तरह से आपको क्या करना है। कोई भी क्वेरी है ना इस बैच से रिलेटेड तो आपको यहाँ पे व्हाट्सएप नंबर दिया गया है eight seven nine seven eight five six two six two, इस पे आप क्वेरी करके पूछ सकते हो। फर्स्ट थ्री हंड्रेड स्टूडेंट्स के लिए कोर्स की फीस रखी गई है फाइव डबल नाइन। आप फर्स्ट थ्री हंड्रेड स्टूडेंट्स के लिए आप ज्वाइन कर सकते हो अगर आप चाहते हो तो मैथ स्पेशल बैच पढ़ना पूरी गवर्नमेंट एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए। चलिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। Thank you.